अक्सर लोग यातायात नियमों की अंदेखी करते हैं और यही अंदेखी उनके लिए जानलेवा साबित होती है इन्ही यातायात नियमों की अंदेखी में सबसे पहला कारण है बाइक ड्राइविंग के दौरान हेलमिट ना पहनना दुपईया वाहनों की ड्राइविंग के दौरान लोग हेलमिट पहनने की अंदेखी ना करें इसके लिए सीतापुर के राज के इंटर कॉलेज में दसवी कक्षा के चात्र अरुन कुमार ने सेंसर युक्त हेलमेट तैयार किया है, जिसके लगाने के बाद ही बाइक स्टार्ट होगी. तो हमने सोचा कि इसी का थोला करें, तो हमने ये हलमेट बनाया है, इसको जब तक हम हलमेट को लगाएंगे तभी तक बाइक स्टार्ट होगी, हलमेट जब उतार देंगे तो बाइक अपने आप बंद हो जाएगी, तो जब तक helmet नहीं लगाएंगे तब तक bike start नहीं होगी तो bike चला भी नहीं सकते हैं तो इसलिए helmet आवस्सक है कैसे बनाया इसको क्या दिमाग में इडिया है इसको हमने इसमें wireless control एक car आती है RC control car उसमें wireless controlling होती है इसलिए हमने उसका wireless इसमें किया है और वो जो circuit bike वाला bike में लगा है उसमें connect जाता है उसमें एक लगा है वो relay लगा है relay जब active होता है तो वो उसका काम करता है उसमें एक nation wire एक bike में होता है जो connect होते ही उसमें जब तक connect नहीं होगा तब तक bike start होगी तब बाइक अपने आप बंध हो जाएगी यानि आद जैसे ही हेलमिट हटाते हैं हेलमिट में लगा बटन बंध हो जाता है और बाइक आटोमेटिक बंध हो जाती है दस्वी के छादर अरुन कुमार ने काफी कम लागत से इसे तयार किया है ताकि इसका प्रयोग आसानी से किया जा सके इस हैलमिट को बनाने के बाद अरुन के चर्चे चारो और हो रहे है ये हमारे यहाँ एक दस्वी क्लास का छातर है और काफी तेज छातर है, इनोवेटिव है उसने एक नवाचार किया है पूरे बिस्व में जितने रोड एक्सिडेंट होते है उसका लगबग 20% केवल भारत में होता है तो इन सब को देखते हुए बच्चे ने अपना नवाचार किया है जिसमें एक उसने सेंसर ऐसा लगाया है इस हमेट को तयार करने में महस 400 रुपई की लागताई है चात्र अनुनकुमार विज्ञान प्रदर्शनी में भी इसका प्रदर्शन कर चुके है उन्हें कॉलेज के प्रिंसिपल अध्यापकों से तो सरहाना मिली ही है साथ ही जिलादिकारी और एर टियों ने भी इस कारे की सरहाना की है खाला अनुनकुमार विज्ञान प्रदर्शनी प्रदर्शनी फाला प्रदर्तर विज्ञाएं रिर गो जिलाद़।